नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। UP Police Constable एग्जाम के लिए हिंदी के हम लोग टॉप हंड्रेड क्वेश्चन देखने वाले हैं, जो कि आपका प्रैक्टिस सेट नंबर वन के माध्यम से देखने वाले हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक बात कहूँगा, जो लोग नए हैं तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज के सेशन में पहला क्वेश्चन है, उच्चरित ध्वनि संकेतों की सहायता से भाव या विचार की अभिव्यक्ति क्या कहलाती है? ऑप्शन ए भाषा कहलाती है। लिखित वर्ण संकेतों की सहायता से भाव या विचार की अभिव्यक्ति को क्या कहते हैं? ऑप्शन ए लिपि कहते हैं। भाषा और लिपि क्या है? भाषा और लिपि हैं एक दूसरे का पूरक हैं। पश्चिमी हिंदी की उत्पत्ति किस अपभ्रंश से हुई है? तो ऑप्शन ए सौरसैनी सौरसेनी अपभ्रंश। हिंदी गद्य के विकास के लिए आरंभिक प्रयास करने वाले संस्था का नाम बताओ। तो ऑप्शन है फोर्ट विलियम कॉलेज कोलकाता। निम्नलिखित में से किसने भारतेंदु पूर्व युग में विशुद्ध संस्कृत निष्ठ हिंदी की हिमायत की? राजा लक्ष्मण सिंह। भारत संघ की राजभाषा है ए और बी दोनों। ए जो है हिंदी, बी है अंग्रेजी। भारतीय संविधान के किस अनुसूची में संविधान द्वारा मान्यता प्राप्त भारत की 22 प्रादेशिक भाषाओं की सूची मिलती है? ऑप्शन डी अष्टम अनुसूची। हिंदी भाषी प्रांत में शामिल नहीं है तो ऑप्शन डी पंजाब। आठवां विश्व हिंदी सम्मेलन 2007 का आयोजन स्थल था, स्थल कौन सा था? न्यूयॉर्क। व्याकरण क्या है? ऑप्शन ए हिंदी भाषा के नियम। हिंदी वर्णमाला में वर्णों की संख्या है ऑप्शन सी पचास के आसपास। वर्ण किसे कहते हैं? ऑप्शन ए ध्वनि को। अनुनासिक का संबंध होता है नाक और मुंह दोनों से। अनुनासिक व्यंजन कौन से होते हैं? ऑप्शन डी वर्ग के वर्ग के पंचमाक्षर। शुद्ध वर्तनी का चयन करें तो ऑप्शन डी, परीक्षा को ऑप्शन डी की तरह लिखते ना कि option A, option B, option C की तरह। शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए तो श्रृंगार को ऑप्शन बी की तरह लिखा जाता है, ना कि option A, option C, option D की तरह। संधि कहते हैं तो ऑप्शन ए दो वर्णों के मेल को क्या कहते हैं? संधि। आ plus E is equal to A स्वर संधि के किस भेद को व्यक्त करता है?
ऑप्शन बी, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन बी गुण संधि। सतधन चरित्र इज इक्वल टू सच्चरित्र किस संधि का उदाहरण है? ऑप्शन बी व्यंजन संधि का उदाहरण है। अधाधन गति इज इक्वल टू अधोगति किस संधि का उदाहरण है? ऑप्शन बी विसर्ग संधि। प्रत्युत्पन्नमति शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग है प्रति। कृत प्रत्यय किन शब्दों के साथ जुड़ते हैं? क्रिया के अंत में। पढ़ने वाला में किस प्रत्यय का प्रयोग हुआ है? तो ऑप्शन ए कृदंत प्रत्यय। इया प्रत्यय का प्रयोग किस शब्द में हुआ है? तो ऑप्शन ए भोजपुरिया। समास का शाब्दिक अर्थ है तो संक्षिप्त। देवासुर में कौन सा समास है? द्वंद्व समास। ऑप्शन बी द्वंद्व समास हो जाएगा। पाठशाला में कौन सा समास है? तो ऑप्शन ए तत्पुरुष समास। तत्सम शब्दों का स्रोत है तो ऑप्शन ए संस्कृत। संधि है, संधि शब्द है तो ऑप्शन ए तत्सम। मगही शब्द है तो मगही शब्द कैसा है? ऑप्शन ए तत्सम। निम्नलिखित में कौन सा शब्द तत्सम है? तो ऑप्शन ए उद्गम। खिचड़ी शब्द किसका उदाहरण है? तो ऑप्शन बी तद्भव का उदाहरण हो जाएगा। लोटा शब्द है तो लोटा शब्द है ऑप्शन सी देशज। अपील शब्द है, अपील शब्द कैसा है? ऑप्शन डी विदेशज। लालटेन शब्द है ऑप्शन डी विदेशज। कमल किस प्रकार का शब्द है? कमल जो हो जाएगा ऑप्शन ए रूढ़ शब्द हो जाएगा। पाकशाला किस प्रकार का शब्द है? तो ऑप्शन बी यौगिक। दशानन किस प्रकार का शब्द है? ऑप्शन सी योग रूढ़। निम्नलिखित में विकारी शब्द कौन सा है? तो ऑप्शन डी लड़का। विकारी शब्द का उदाहरण है ऑप्शन ए बहुत। सुरभि का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? गाय। दुकूल का पर्यायवाची शब्द क्या है? ऑप्शन ए कपड़ा। प्राची का पर्यायवाची शब्द है ऑप्शन ए पूर्व। हिमाद्री का पर्यायवाची शब्द क्या है? Option B Himalaya. रत्नाकार का पर्यायवाची शब्द है ऑप्शन ए समुद्र। अलाव का पर्यायवाची शब्द क्या है? अंगीठी। विपुल का पर्यायवाची शब्द क्या है? ऑप्शन ए बहुत। रसाल का पर्यायवाची शब्द क्या है? ऑप्शन ए आम। सौगात का पर्यायवाची शब्द है ऑप्शन बी भेंट।
मशगूल का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? मशगूल का तो ऑप्शन बी व्यस्त। अधम का विलोम शब्द क्या होगा? ऑप्शन ए उत्तम। पश्च का विलोम शब्द क्या होगा? अग्र। पाश्चात्य का विलोम शब्द है पौर्वार्त्य, पौवार्त्य। मौखिक का विलोम शब्द है लिखित। अभिज्ञ का, अभिज्ञ का मतलब क्या होता है? ऑप्शन बी जानने वाला। निर्गुण, अगला है निर्गुण is equal to क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए जो सत्व रज व तम तीनों गुणों से परे हो। बहुरिया क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए लौटने वाली। राम की गाय दूध देती है, कैसा वाक्य है? ये हो जाएगा सरल वाक्य। उसने परिश्रम तो बहुत किया किंतु सफलता नहीं मिली, ये आपका कैसा वाक्य हो जाएगा? संयुक्त वाक्य हो जाएगा। नेक्स्ट है, उसने कहा कि मैं जाऊंगा, ये आपका किस प्रकार का वाक्य है? ऑप्शन सी हो जाएगा, ये आपका मिश्र वाक्य हो जाएगा। वह कौन सा व्यक्ति है जिसने जवाहरलाल नेहरू का नाम ना सुना हो? ये आपका वाक्य कैसा है? ऑप्शन सी मिश्र वाक्य हो जाएगा। उसने चोर को पकड़िस, इस वाक्य का शुद्ध रूप क्या है? उसने चोर को पकड़ा, ये आपका शुद्ध रूप हो जाएगा वाक्य का। आपके दर्शन हुए, इस वाक्य का अभिप्राय है? ऑप्शन ए आपसे भेंट हुई। मुहावरा है तो इसमें चार ऑप्शन में कौन सा मुहावरा है आपका? ऑप्शन ए वैसे वाक्यांश जो अपने सामान्य अर्थ को छोड़कर विशेष अर्थ में रूढ़ हो गया हो, वो आपका वो आपका मुहावरा कहला जाएगा। हाथ का मैल का अर्थ क्या है? तुच्छ वस्तु। डींग हाँकना का अर्थ क्या होता है? डींग हाँकना, तो डींग हाँकना का अर्थ होता है सेखी बघाड़ना। आंखें चुराना का अर्थ क्या होता है? आंखें चुराना का अर्थ होता है ऑप्शन है कतराना। अधजल गगरी छलकत जाए का जो अर्थ होता है वो क्या होता है? ऑप्शन है थोड़ी विद्या, धन या बल होने पर इतराना। आम खाओ पेड़ मत गिनो का अर्थ क्या है? ऑप्शन बी व्यर्थ की बातें ना करके केवल अपने मतलब की बात करना। एक तो करेला आप तीता दूजा नीम चढ़ा का अर्थ क्या होता है? ऑप्शन है बुरे का और बुरे से संग होना। गुड़ खाए गुलगुले से परहेज का अर्थ क्या है? नकली नकली परहेज। श्रृंगार रस का स्थायी भाव क्या है? प्रेम।
अगला है रहीमन पानी राखिए, बिन पानी सब सून, पानी गए न उबरे मोती मा, मोती मानुष चुन। प्रयुक्त पंक, प्रस्तुत पंक्तियों में कौन सा छंद है? दोहा छंद। निम्नलिखित में कौन सा पाश्चात्य अलंकार नहीं है? अनुप्रास अलंकार। वीर गाथा काल किसे कहा जाता है? आदिकाल को वीर गाथा काल कहते हैं। मैथिल कोकिल किसे कहा जाता है? ऑप्शन ए विद्यापति। कबीर किस काव्य धारा के कवि हैं? ज्ञान मार्गी। पद्मावत के रचयिता का नाम बताओ। तो पद्मावत के रचयिता हैं ऑप्शन डी मलिक मोहम्मद जायसी। किसके भक्ति परत गीतों का संकलन अभंग के नाम से प्रसिद्ध है? तो ऑप्शन ए नामदेव। किस काल को आचार्य विश्वनाथ प्रसाद ने प्रसाद मिश्र ने श्रृंगार काल श्रृंगार काल की संज्ञा दी है? रीति काल। किस सम्राट किसे कहा जाता कवि सम्राट किसे कहा जाता है? अयोध्या सिंह उपाध्याय हरि औध को। भारत भारती के रचयिता का <coughs> नाम बताओ। तो ऑप्शन है मैथिली शरण गुप्त। रहस्यवाद किस युग की एक महत्वपूर्ण प्रवृत्ति थी? ऑप्शन है छायावाद की। अनामिका काव्य के रचयिता का नाम क्या है? ऑप्शन सी सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। प्रकृति के सुकुमार कवि कवि किसे कहा जाता है? सुमित्रा नंदन पंत को कहा जाता है। अगला है कामायनी काव्य के रचयिता का नाम है। ऑप्शन डी जयशंकर प्रसाद। कुरुक्षेत्र के रचयिता का नाम क्या है? रामधारी सिंह दिनकर। एक भारतीय आत्मा किसे कहा जाता है? ऑप्शन बी माखनलाल चतुर्वेदी। राष्ट्रकवि कहा जाता है, राष्ट्रकवि किसे कहा जाता है? रामधारी सिंह दिनकर को राष्ट्रकवि कहा जाता है। वर्ष 2000 ईस्वी किसकी जन्म शताब्दी है? रामधारी सिंह दिनकर। निम्नलिखित में बिहार के कवि कौन है? नागार्जुन। गोदान उपन्यास के रचनाकार का नाम क्या है? मुंशी प्रेमचंद्र। कथा सम्राट किसे कहा जाता है? ऑप्शन ए प्रेमचंद्र को कहा जाता है। फणीश्वरनाथ रेणु का जन्म स्थान कौन सा है? ऑप्शन ए औराही हिंगना। कलम का जादूगर किसे कहा जाता है? राम वृक्ष बेनीपुरी। नई कहानी आंदोलन से जुड़े रचनाकार नहीं है। केदारनाथ अग्रवाल। बाकी के तीन हैं मोहन राकेश, कमलेश्वर, राजेंद्र यादव। आचार्य रामचंद्र शुक्ल मूलतः हैं आलोचक। रामचंद्र शुक्ल का प्रसिद्ध ग्रंथ हिंदी साहित्य का इतिहास उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में प्रकाशित हिंदी शब्द सागर की भूमिका में किस नाम से प्रस्तुत किया गया था? हिंदी साहित्य का विकास। और आज का लास्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने प्रसिद्ध पत्रिका सरस्वती का संपादन किया? महावीर प्रसाद द्विवेदी। तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही। Thank you, धन्यवाद।